Hello everyone, welcome back my YouTube channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, कहानी में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। शख्स और नफ़रत का भूत उस पर इस हद तक सवार था कि रिश्तों का खून करने में वह जरा भी संकोच नहीं करता था। होश संभालने के साथ ही बदले की आग ने उसके जहन में घर कर लिया और वह एक के बाद एक अपराध को अंजाम देता चला गया। वह बेहद शातिर तरीके से कत्ल की वारदात को अंजाम देता था और खून के सबूत को छिपाने के लिए चश्मदीद या राजदार को भी मौत के घाट उतार देता था। इस हत्या से उसने एक या दो नहीं, सात लोगों की मौत की नींद सुला दिया। हत्या करना तो उसका शौक बन गया। उसने उन लोगों का कत्ल किया जो उसके नज़दीक थे या किसी ना किसी बुरे वक्त में इस साइको किलर का साथ दिया था। लेकिन कातिल कितना ही क्रूर क्यों ना हो, पर दिल के किसी कोने में प्यार का रिश्ता उसके पास भी होता है। बस यही पर वह गलती कर बैठा और नफरत का यह दरिंदा प्यार के रिश्ते की वजह से सलाखों के पीछे पहुँच गया। यह कहानी है उस वहशी दरिंदे की जिसने एक के बाद एक सात लोगों को मार डाला। इस साइको किलर का नाम है अरुण चंद्राकर। छत्तीसगढ़ की राजधानी के कुकुरबेड़ा इलाके का निवासी है, जिसने जन्म दिया, पाल पोस कर बड़ा किया, उसका कत्ल किया, जिसने पनाह दी उसको मौत के घाट उता उतारा, जिसने जन्म जन्मांतर के रिश्ते की डोर इस दरिंदे से बांधी, जिस इसने इसने उसको भी इस दुनिया से रुखसत कर दिया। सीरियल किलर अरुण चंद्राकर मूलतः दुर्ग के कंचादूर का रहने वाला है। होश संभालने के बाद साथ ही वह चोरी की छोटी छोटी वारदात करने लगा। इस वजह से वह कई बार जेल गया। उसकी गलत हरकतों से परेशान होकर पिता शत्रुघ्न ने उसे घर से निकाल दिया। इसके बाद दुर्ग रेलवे को उसने अपना आशियाना बनाया। घर से निकल जाने के बाद उसने अपने पिता की भी हत्या करने की ठान ली और पिता की हत्या करने के लिए मौके की तलाश करने लगा। एक दिन उसको मौका मिल गया और उसने अपने पिता को चलती ट्रेन से धक्का देकर मार डाला। इसके बाद रायपुर के हीरापुर इलाके में वह बहादुर सिंह के मकान में किराए पर रहने लगा। मामूली विवाद पर अरुण ने बहादुर की भी हत्या कर दी। उसके बाद वह अपने दोस्त मंगलू देवार के साथ कुकुरबेड़ा में रहने लगा। वहां लेली से प्रेम और उससे शादी करने के ससुर संजय के घर में रहने लगा। लेकिन अरुण खून अरुण पर खून सवार था। वह अपनी ख्वाहिशें पूरी करने और बदला लेने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था। शादी करने के बाद उसकी नज़र पनाह देने वाले संजय की संपत्ति पर गई।
उसके मकान पर कब्जा करने के लिए संजय की हत्या करके उसे कमरे में ही कब्र खोदकर दफना कर दिया। इसकी भनक जब अरुण की बीवी लिली को हुई तो उसकी भी हत्या कर वह दफना दिया। उसके बाद अरुण ने राज को छिपाने के लिए अपनी साली पुष्पा को भी मारकर दफना दिया। इस तरह साइको किलर अरुण ने एक के बाद एक पिता, पत्नी, साला, साली, उसकी पत्नी, मामा, ससुर समेत सात लोगों को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस की गिरफ्तार में आने के बाद जब अरुण ने इन हत्याओं के बारे में पूछा गया तो उसने कहा कि नोएडा के निठारी हत्याकांड से प्रभावित होकर उसने इस तरह के हत्याकांड को अंजाम दिया। अरुण अक्सर निठारी हत्याकांड से संबंधित न्यूज़ टीवी पर देखता था। उसको जिसके ऊपर भी शक होता था, उसे मौत के घाट उतार देता था। उसे लगता था कि जब किसी को शव की नहीं मिलेगा तो उसे कोई पकड़ेगा भी नहीं। अरुण का कहना है कि उसने कई लोगों को तो बेहोश की हालत में ही जिंदा दफना दिया था। अरुण इन हत्यारों को अंजाम देने के बाद एक के बाद पुलिस के हत्या चढ़ गया और सारी कानूनी कवायद पूरी होने के बाद उसकी भी सजा मुकम्मल कर दी गई। लेकिन खूंखार होने के साथ ही खौफ उसकी ज़िंदगी से गायब हो चुका था। साइको किलर अरुण को रायपुर की जिला अदालत ने तीन हत्यारों के आरोप में उम्र कैद की सजा सुनाई। अरुण के खिलाफ वर्ष 2012 में सरस्वती नगर में तीन, अपाना में तीन और दुर्ग जिले के नंदनी थाने में हत्या का एक मामला दर्ज है। लेकिन एक मई 2018 को दुर्ग में पेशी के दौरान वह पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भाग गया। फरार होने के बाद छः महीने बाद नवंबर में अरुण अपनी बेटी रितु से मिलने देवार बस्ती के नज़दीक आया। हालांकि वह बस्ती में नहीं घुसा। एक रिक्शा वाले के हाथों उसने बेटी के लिए जूते, चप्पल, कपड़े, खाने पीने का सामान भिजवा दिया। रितु का लालन पालन कर रही नानी अनुसुईया को जब रिक्शा वाले ने सामान थमाया तो वह इस आशंका से बेहद डर गई कि कहीं अरुण रितु को भी न मार दे। उसने तत्काल पुलिस को खबर कर दी। रिक्शा वाले से पूछा कि भी गई गया। इससे पहले कि पुलिस रेलवे स्टेशन जाकर उसको गिरफ्त में लेती, वह ट्रेन के जरिए फरार हो गया। बाद में पुलिस ने उसकी बस्ती में आने की खबर को कोरी अफवाह बता दिया। नौ महीने तक फरार अरुण रे चंद्राकर ने ज़्यादातर समय महाराष्ट्र के अलग अलग शहरों में गुजारा। वह भिखारी बनकर मंदिरों के सामने बैठकर भीख मांगता था और अपना पेट पालने के साथ इकलौती बेटी के लिए भी पैसे इकट्ठा कर रहा था। अरुण ने पूछताछ में बताया कि आमगांव, डोंगरगांव, राजनांदगांव, रसमंडा, गोंदिया, नागपुर समेत कई शहरों में घूमते हुए रविवार तीन फरवरी को बेटी का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए रिक्शा में सामान लेकर घर जा रहा था। इससे पहले ही लोगों ने पहचान कर उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया।
अरुण अपनी बेटी रितु चंद्राकर से बेइंतहा प्यार करता है। जेल में रहना और फरारी के दौरान उसे बेटी की चिंता सताती थी। वह कई बार बेटी के खाने पीने, कपड़े आदि सामान भिजवा चुका था। उसे पत्र भी लिखता था। पुलिस का दावा है कि अरुण के देवार बस्ती में आने की सूचना पर पुलिस ने घेराबंदी की थी। वह पुलिस को देखकर भागने लगा, लेकिन अप्पा अमानक रेलवे क्रॉसिंग के आगे झुरमुट में छिपा अरुण पुलिस के हत्थे चढ़ गया। पुलिस ने उसके पास से नकदी सत्ताईस हजार रुपये व सामान जब्त किया। इस मामले में किलर अरुण की सास अनुसुईया ने बताया कि बेटी के जन्मदिन पर अरुण इलाके में पहुंचा था। खान पान का सामान लेकर एक, एक रिक्शा वाले को घर की तरफ भेजा। तभी परिवार के सदस्य हरकत में आए। एक को तुरंत मेन रोड की तरफ भेजा और साधु की वेशभूषा में अरुण की पहचान की। खबर देने पर पुलिस ने उसे पकड़ लिया। अनुसुईया ने बताया कि अरुण ने जिस तरीके से सात लोगों को मौत के घाट उतारा है, वह कभी भी हमला कर सकता है। जेल से फरार होना उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। पहले जिस तरह से पेशे के दौरान पुलिस को उसने चकमा दिया था, आगे भी वह यह घटना दोहरा सकता है। उसके पकड़े जाने के बाद भी परिवार के सदस्य खौफजदा दिखे। फांसी की सजा की मांग रखते हुए परिजन ने कहा कि अगर अरुण दोबारा फरार हुआ तो उनकी जान पर खतरा बन जाएगा। बेटी के यहाँ नहीं रहने की वजह से अरुण कभी भी क्रोध में हमला करने पहुंच सकता है। बेटी से मिलने के लिए अरुण एक बार नवरात्रि के दौरान भी आया था। दरअसल बेटी देवार डेरा में नहीं रहती। अरुण के डर की वजह से नानी अनुसुईया ने उसे अपने से दूर रखने का फैसला किया। सुरक्षा घेरे में रखने के फैसले के बाद अरुण को पता चला कि बेटी घर में है, इसलिए सामान भेजा था। पिछहत्तर वर्षीय अनुसुईया अरुण की बच्ची समेत नौ बच्चों का पालन पोषण कर रही है। अरुण की सास अनुसुईया देवार, साली चांदनी, साडू भरत देवार समेत बस्ती के अन्य लोगों ने अब राहत की सांस ली। चिंता इसलिए लगी रहती थी कि इस बहुचर्चित हत्याकांड केस में ससुराल वाले मुख्य गवाह बने थे और उनकी गवाही के बदौलत ही अरुण चंद्राकर को अदालत सजा से दंडित कर चुकी है। ऐसे परिजनों का दहशत में होना स्वाभाविक था। पुलिस कंट्रोल रूम में जब उसको मीडिया के सामने पेश किया गया तो उसे ने बड़े सहज भाव से और बड़ी बेबाकी से यह हर सवाल का जवाब दिया। अरुण ने बताया कि दुर्ग कोर्ट में पेशी के दौरान किसी ने उसे बूढ़ा कहकर हंसी उड़ाते हुए टिप्पणी की थी कि यह कहाँ भागेगा, आराम से पेशी करा दो। यह बात उसे नागवार गुजरी थी। इस चैलेंज को स्वीकार कर वह फरार हुआ था कि वह भी बूढ़ा नहीं हुआ है।